Hello my dear students, welcome back to your physics classes. और आज जो आप टॉपिक देख रहे हैं दिस इज compound microscope. तो आज हमें compound microscope का कंस्ट्रक्शन करना है, ठीक है। बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। compound microscope का डायग्राम अक्सर एग्जाम बनाने के लिए आया हुआ है, ठीक है। चलिए लेट अस स्टार्ट। तो before starting this compound microscope एक बेसिक याद रखना है, compound microscope में दो लेंस आपके होते हैं। वन इज ऑब्जेक्टिव लेंस जो ऑब्जेक्ट की तरफ होगा, second one is eyepiece lens. और compound microscope का ऑब्जेक्टिव छोटा होगा, आईपीस लेंस आपका बड़ा होगा, ठीक है। Let us start the construction. सबसे पहले क्या करना है आपको, अपनी एक प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर लेनी है। प्रिंसिपल एक्सिस के बाद देखो हमने एक लेंस लिया हुआ है, ये कौन सा हो गया हमारे पास, ऑब्जेक्टिव लेंस। और देखिए मैंने जो फोकस लिया हुआ है ये मैंने दोनों ही side this is 2 and 2 centimetre मैंने मार्क किया हुआ है, ठीक। अब आपको एक रियल ऑब्जेक्ट प्लेस करनी है, ऑब्जेक्ट प्लेस करनी है और ऑब्जेक्ट ऐसे प्लेस करिए कि उसकी रियल इमेज कहाँ बन जाए, ऑन द अपोजिट साइड। तो ऑब्वियसली आप अपनी ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस करेंगे, बियॉन्ड फोकस। आप अपनी ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस करेंगे, बियॉन्ड फोकस। तो हम अपनी एक ऑब्जेक्ट बियॉन्ड फोकस यहाँ पर प्लेस करने जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक छोटी सी ऑब्जेक्ट प्लेस कर दी, ये यहाँ पर मैंने एक छोटी सी ऑब्जेक्ट ए बी प्लेस कर दी, ठीक है। ये भी फोकस है और ये भी क्या है हमारे पास, फोकस। दोनों साइड इक्वल मार्क किया हुआ है। नाउ रे डायग्राम जो हमने लॉ पढ़े हुए हैं, first ray parallel to principal axis, first ray parallel to principal axis, after refraction it will pass through the focus, इसको हमने फोकस से पास कर दिया, ठीक है। सेकंड रे हम कहाँ लेंगे, passing through the optical centre. Second ray हमने लिया passing through the optical centre, it will pass straight. Second ray हमने ले ली पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, ये कैसे स्ट्रेट पास हो गई। और जहां भी इंटरसेक्ट करेंगी, जहां भी इंटरसेक्ट करेंगी, ये हमारे पास एक real and inverted image A dash B dash form हो गई, ठीक है। अब इसके बाद हमें अपना आईपीस प्लेस करना है। तो आईपीस जो आप प्लेस करेंगे, देखिए मैं बहुत ही सिंपल ढंग से समझा रहा हूँ। ये इस तरीके से हमने अपना स्केल रखा और यही वन स्केल की थिकनेस के गैप की इक्वल अपना आप डिस्टेंस पे आप आईपीस ले लीजिए। और आईपीस का जो अपर्चर है वो ऑब्जेक्टिव लेंस से बड़ा रखना है आपको, तो अकॉर्डिंगली आप बड़ा देख सकते हैं कितना बड़ा आपको रखना है। लाइक मैं प्रिंसिपल एक्सिस के जो अपर्चर है 4 centimetre upper side, 4 lower side में लेके चल रहा हूँ। तो ये मेरे पास क्या आ गया, दिस इज आवर आईपीस, ठीक है। तो पूरा लेंस कंस्ट्रक्ट कर देते हैं यहाँ पर।
ये क्या आ गया हमारे पास, this is our eyepiece, ठीक है। अब इस आई पीस में क्या करना है, हमको फोकस सेट करना है, और फोकस इस तरीके सेट करना है कि जो इमेज है A dash B dash, it should lie between optical centre and focus of eyepiece. ये जो इमेज आपकी आ रही है A dash B dash, it should lie between optical centre and focus of eyepiece. तो अकॉर्डिंगली हम क्या करें, फाइव फाइव सेंटीमीटर मार्क कर लें दोनों साइड। तो मैंने अगर यहाँ मार्क किया ये वाला फाइव और मैंने यहाँ मार्क किया ये वाला फाइव आ गया, तो ये वाला पॉइंट क्या आ गया, F E focus of eyepiece, ये वाला पॉइंट बी क्या हो गया, F E focus of eyepiece. अब ये जो इमेज है ए डैश बी डैश ये कहाँ आ गई, in between optical centre and focus, तो इसकी एनलार्ज इमेज बनेगी। चलिए तो कैसे बनेगी, once again same rule follow करना है जो हमने पढ़े हुए हैं। First ray parallel to principal axis, after refraction it will pass through the focus, ठीक है। इसको हमने पीछे बढ़ाया, थोड़ा सा मुझे लग रहा है ये हिल गया है, सही कर लेते हैं। इसको हमने पीछे बढ़ाया, ठीक है। सेकेंड रे हम कहाँ लेंगे, second ray we will take passing from optical centre, इसको भी पीछे बढ़ाते हैं, इसको भी हम पीछे बढ़ाया। तो जहाँ भी आपकी इमेज बन रही है, जहाँ भी आपकी रेज इंटरसेक्ट कर रही है, वहाँ पर क्या होगी, आपके पास एक image, this is A double dash B double dash, आपकी फाइनल इमेज फॉर्म हो जाएगी। फाइन। सो ये क्या हो गया, ये हमने compound microscope का डायग्राम ड्रॉ कर दिया when the last image is formed at D. यहाँ पर कुछ नेमिंग करनी है फॉर द derivation. देखिए ये सेपरेशन ओ ए, ओ ए क्या हो जाएगा आपके पास, यू नॉट, और ये ऑब्जेक्टिव लेंस से ये ए डैश बी डैश तक का सेपरेशन, ये वाला क्या कहलाएगा आपके पास, this will become V naught, ये क्या हो जाएगा आपके पास, this will be U E, और ये वाला लास्ट क्या हो जाएगा, दिस इज वी ई, जो कि किसकी इक्वल है, डी के इक्वल है, जो किसकी इक्वल है, डी के इक्वल है, ठीक है। अब देखो जब हम यहाँ से देखेंगे, ये तो आई पीस है ना, यहाँ अपनी आई प्लेस करेंगे, यहाँ से हम ऑब्जर्व करेंगे, तो रेस तो इस वाले एंगल पे आई में एंटर करेंगी, तो ये वाला एंगल हम क्या ले लें, beta, angle of vision made by the last image A dash B dash. अब हमें derivation करते वक्त अल्फा और चाहिए होगा, angle of vision of object. तो angle of vision of object निकालने के लिए हम क्या करें, अब ये तो हमारे पास ऑब्जेक्ट पास ही रखी है, उसको उठा के अपनी आई के सामने डी पे प्लेस कर दें। देखिए इसी ऑब्जेक्ट को, इस छोटी सी ऑब्जेक्ट को वंस अगेन हम कहाँ प्लेस करेंगे, अपनी आई के सामने डी पर प्लेस कर देंगे। ठीक है, जब डी पर प्लेस करेंगे तो ऑब्वियसली ये एक एंगल जनरेट करेगी, तो ये एंगल क्या हो गया, अल्फा, और इस एंगल को हमने क्या बोला, this angle is what, angle of vision of object. ठीक है, तो इस तरीके से हम compound microscope का कंस्ट्रक्शन इजीली कर सकते हैं। देखिए आपके सामने पूरा अच्छे से डायग्राम आ रहा है। ठीक है, इसको बेटा प्रैक्टिस कीजिएगा। Now let us start with the derivation. चले बेटा derivation कर ले। Now we are going to do derivation for magnifying power of compound microscope. तो वो जो भी डायग्राम बनाया ना आपने, यही वाला था ना, मैंने ड्रॉ किया था अभी आप लोग के सामने। तो देखो मैंने साइड में ये ट्राइंगल बनाया हुआ है, हम यहाँ से शुरुआत करेंगे। क्यों? We are going to find out the derivation, uh, expression for magnifying power. और ये कौन सा है, एंगुलर magnification. एंगुलर magnification क्या होता है, m equals to beta upon alpha, tan beta upon tan alpha हम बोल सकते हैं। तो हमें angle of vision of image and angle of vision of object चाहिए। तो ऑब्जेक्ट के लिए हमने क्या किया था, हमने कभी ऑब्जेक्ट है माइक्रोस्कोप तो हमारे पास रखी है, उसको तो हम डी पे प्लेस कर सकते हैं ना। चलिए मैं यहाँ कर देता हूँ। मैंने अपनी ये ऑब्जेक्ट जो ए बी थी, उस ए बी ऑब्जेक्ट को हमने क्या करा, डी पे प्लेस कर दिया यहाँ पर। ठीक है, तो ये जो एक एंगल जनरेट करेगा, ये वाला एंगल, ये एंगल क्या हो गया आपके पास, this is angle of vision of object. इसको हमने क्या बोला, टेन अल्फा। चलो भाई इस ट्राइंगल में आप ओ ले लो, इन दिस ट्राइंगल हम क्या लेके चल रहे हैं, tan alpha. Tan alpha will be equals to क्या हो जाएगा, ए बी अपॉन डी। अब जो डायग्राम है उस डायग्राम के अकॉर्डिंग जो आपकी नंबरिंग है, हम लेके चल रहे हैं in triangle O dash A dash B dash. फिर हम लेके चल रहे हैं in triangle O dash A dash B dash. तो इस ट्राइंगल में हमने क्या ले लिया बेटा, tan beta. Tan beta equals to क्या जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो उसके हिसाब से क्या आ जाएगा ये, this is A dash B dash upon O dash A dash. ठीक है ना, हमें क्या निकालना है, angular magnification. Angular magnification is given by m equals to tan beta upon tan alpha. Tan beta की वैल्यू क्या हो गई, this is A dash B dash upon O dash A dash upon tan alpha. This is what, A B upon D. कितना हो गया आपके पास ये, ए बी अपॉन डी। तो फिर हमने सॉल्व किया यहाँ से, magnification एम इक्वल्स टू क्या हो गया, देखो सिंपल मैथमेटिक्स है, this is A dash B dash upon A B and this will be equals to D upon O dash A dash.
यहाँ जरा समझने वाली बात है, what is A dash B dash. देखो डायग्राम के हिसाब से, डायग्राम के हिसाब से ए डैश बी डैश क्या आ गया आपके पास, height of image. A B क्या हो गया, height of object. So ratio of height of image to the height of object क्या हो गया, magnification. और किसके लिए, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए। तो ये क्या हो गया एक तरीके से magnification produced by objective lens. अब यहाँ देखो भाई, हमने लीनियर magnification क्या पढ़ा है, m equals to H I upon H O equals to V upon U. ये डी क्या हो गया, लास्ट इमेज जो फॉर्म हो रही है वी ई, और ये ओ डैश ए डैश क्या है, U E. Check the diagram, diagram बनाया आपने ऊपर। तो क्या मैं इसको लिख दूं, this is V upon U किसके लिए, आईपीस के लिए। तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, magnification produced by eyepiece. तो एक जनरल फॉर्मूला याद रखना, न्यूमेरिकल्स में कॉन्सेप्चुअल्स में अक्सर यूज आएगा। Magnification produced by compound microscope is simply, uh, क्या हो गया, product of linear magnification produced by objective lens and linear magnification produced by eyepiece lens. ठीक है, अभी इसको हमें सॉल्व करना है, यहाँ से इसको हम सॉल्व करेंगे। तो ये वाला जो magnification है m इक्वल्स टू, इसको हम क्या लिख सकते हैं, H I upon H O equals to V upon U, that is V naught upon U naught. और ये क्या हो गया आपके पास D, and this is O dash A dash क्या हो गया, यू ई। ये तो हो गया आपके पास magnification produced by objective lens and magnification produced by eyepiece lens. ठीक है, चलो भाई साइन कन्वेंशन यूज करेंगे। अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन आपके पास, आ, you not minus आएगा, डी माइनस आएगा, यू ई माइनस आएगा, तीन माइनस, तो फाइनली एक माइनस का साइन बचेगा। ये क्या हो गया आपके पास इक्वेशन नंबर 1। ठीक है, अब यहाँ इसके बाद हमें सॉल्व करना है, दो केस लेके चलने हैं। First when the last image is formed at D, तो बेटा यहाँ से हम लेके चल रहे हैं केस 1। हम क्या लेके चलेंगे यहाँ पर, केस 1। और जो केस 1 है उसकी हमारी कंडीशन क्या है, वो कंडीशन क्या है, when the last image, when the last image is formed at D. हमारी कंडीशन क्या है, when the last image is formed at D. तो अभी हम जो कैलकुलेशन कर रहे हैं, we are doing calculation for eyepiece. हम कैलकुलेशन कैसे कर रहे हैं, आईपीस। तो बेटा आईपीस के लिए यू क्या हो जाएगा, यू ई, वी क्या हो जाएगा आपके पास डी, और एफ इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, एफ ई। हमने क्या लगाया, one upon V minus one upon U equals to one upon F. One upon V मतलब डी माइनस का one upon U E equals to one upon F E. According to sign convention दोनों निगेटिव हो गए, तो यहाँ से one upon U E is equal to क्या हो गया, one upon F E plus one upon D, minus हो जाएगा प्लस हो जाएगा। डी से मल्टीप्लाई कर दें, जैसे ही हमने डी से मल्टीप्लाई करा, थोड़ा सा मैं इसके बाद यहाँ नोट कर देता हूँ, तो क्या हो गया ये D upon U E will be equals to लिख सकते हैं हम this is 1 plus D upon F E. अब देखो ये डी अपॉन यू ई की वैल्यू उठा के मैं लगा दूं फ्रॉम इक्वेशन 1, तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पर, now from इक्वेशन 1। तो इक्वेशन 1 में हम लगा रहे हैं तो m इक्वल्स क्या हो गया, माइनस का v naught upon u naught, m equals to minus का v naught upon u naught and d upon u e के प्लेस से हम क्या करेंगे, this is 1 plus d upon u e. तो ये क्या हो गया आपके पास, मैग्निफिकेशन, मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला आ गया when the last image is formed at d। ठीक है, एक और चीज, वाइल यूजिंग न्यूमेरिकल्स यहां पर आप क्या करोगे, प्रॉपर साइन कन्वेंशन यूज करेंगे। ठीक है, तो आपका जो साइन कन्वेंशन प्रॉपर यूज होगा। अभी इसमें निकालनी है हमें लेंथ, हमें क्या फाइंड करनी है, लेंथ ऑफ द माइक्रोस्कोप। हमें क्या फाइंड करना है, we have to find out the length of the microscope. तो लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप सिंपली क्या हो जाएगा, separation between the two lenses. क्या हो जाएगा, separation between the two lenses. तो इस डायग्राम में देखो सेपरेशन क्या हो जाएगा, ये सेपरेशन हो गया बिटवीन द टू लेंसेज। ठीक है, तो ये सेपरेशन गौर से देखिए किसकी इक्वल आएगा, this will be V naught plus U E, this will be V naught plus U E. आपके पास डायग्राम है, आप चेक कर सकते हो उसमें। तो length of microscope is simply given by V naught plus U E. और ध्यान रखना, for finding this length of the microscope no sign convention is used. क्यों? क्योंकि क्या है, ये सिंपल सेपरेशन है ना, सिंपल सेपरेशन है, आपको डिस्टेंस फाइंड करनी है, सेपरेशन फाइंड करना है, लेंथ फाइंड करनी है, तो यहाँ पर हम कोई भी साइन कन्वेंशन यूज नहीं करेंगे। ये क्या जाएगा, no sign convention, no sign convention is used. यहाँ पर हम कोई भी साइन कन्वेंशन यूज नहीं करेंगे। ठीक है, तो this is what magnifying power for compound microscope case 1 when the last image is formed at D. Last image कहां फॉर्म हो रही है, डी पे। Now case 2, when the last image is formed at infinity. अब लास्ट इमेज कहां फॉर्म होगी, इन्फिनिटी। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट बेटा ध्यान रखना, आ, किसी भी कॉन्वेक्स लेंस से लास्ट इमेज इन्फिनिटी पे कब फॉर्म होती है, जबकि ऑब्जेक्ट कहां आ जाए, फोकस पे। तो जो आपकी इमेज बन रही है ए डैश बी डैश, एक बार फिर डायग्राम देखना, एक बार फिर डायग्राम देखिएगा, ये जो आपकी इमेज बन रही है ए डैश बी डैश, अगर ये इस आई पीस के फोकस पे आ जाए, ये जो इमेज फॉर्म हो रही है, एक बार देखिएगा, ये जो इमेज आ रही है जिसकी हम बात कर रहे हैं ए डैश बी डैश, ये अभी कहाँ आ रही है इसमें, तो लास्ट इमेज डी डी के लिए it is existing between optical centre and focus of eyepiece. अब अगर ये जहां पॉइंट ए डैश है यहीं पे आपका फोकस आ जाए तो ये image A dash B dash eyepiece के फोकस पे आ गई। तो अगर ऑब्जेक्ट फोकस पे आ गई तो after reflection rays will become parallel, और जैसे रेज पैरेलल हो गए तो image will form at infinity. Simple, जो हम क्लास टेन से पढ़ते आ रहे हैं, सेम लॉजिक हम यहाँ यूज करेंगे। तो इसका मतलब अगर लास्ट इमेज इन्फिनिटी पे है तो जो आपका यूई है that must be equals to F E, UE is equal to F E, eyepiece के फोकस पे आपकी ऑब्जेक्ट आ गई या इमेज आ गई, that will behave like a virtual object for the eyepiece. तो लास्ट इमेज कहां बनेगी, इन्फिनिटी। वही कॉन्सेप्ट लगाया, last image is formed at infinity when UE will be equals to F E. चलो भाई, अगर यूई एफ ई के इक्वल हो गया तो हम सिंपल रिप्लेस कर देंगे। Now magnification is given by minus का V naught upon U naught and this will be D upon F E. ठीक है, ये आ गया magnification of the compound microscope when the last image is formed at infinity. आगे जाइए, यहां भी क्या फाइंड करनी है हमको, लेंथ ऑफ द माइक्रोस्कोप। यहां पे हमें क्या फाइंड करना है, we have to find out the length of the microscope. तो लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप क्या करेंगे हम, सेपरेशन फाइंड करेंगे, separation between the two lenses. तो पहले क्या था, it was V naught plus U E, यहां पर यू ई किसके इक्वल हो गया, एफ ई के। तो हम कह सकते हैं this will be V naught plus F E. Simply हमने यू ई को एफ ई से रिप्लेस कर दिया। और once again, once again magnifying power find करते वक्त आप प्रॉपर साइन कन्वेंशन यूज करेंगे एंड लेंथ फाइंड करते वक्त no sign convention is used. यहां पर क्या होगा, no sign convention is used, हम कोई भी साइन कन्वेंशन को यूज यहां पर नहीं करेंगे। ठीक है, चलो, अ, बेटा ये कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ठीक, एक और चीज बेटा, अ, I also run live classes, online live classes. अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, वीडियो के लास्ट में एक नंबर मिल जाएगा, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, thank you and have a nice day.